हेलो और वेलकम टू ओर्लाइन डिटर फोर स्टड़ी बनिष्टे वैड़ फोर लर्निंग दोस्तों सब्सक्राइब सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब को पता है कि मैंने आप सब्सक्राइब अपडेट देदी थी 68500 के बारे में कल साम को भी दोस्तों यह चीजे बताई ज मैं अभी बात करने हूं 268 या 500 के बारे में जैसा कि कल स्याम को ही मैंने आप सभी को बताया थे कि कल ही इसका ओडर जब होनी की पूरी संभाव ना थी लेकिन किसी कारण बस दोस्तों नहीं हो पाया क्योंकि जो जितने भी सीनियर एडवोकेट है वह महां पर उपलब्द न नायन मातु जी और सुधीब सेट जी दोस्तों कोड रूम आज जो उनकी तरफ से बहस देखने के रहे मिली जी जो इंडर पर और जैसे दोस्तों उनकी बहस हमापती उसके बाद से दोस्तों जो ओर्डर है वो कर दिया गया रिजर्व 33 के मुद्दों के लेकर दोस्तों जो जित मामला था काफी लंबे समय से अटका हुआ था पांसो का मुद्दा कहीने की दोस्तों इसको सिंगल बेंच में कई बार जजिस चेंज हुए आप सभी को याद होगा जस्टिस राजे सिंग चोहां जी ने भी इस केस को काफी लंबा सुना था और उसके बार से दोस्तों अब सबसे बड़ा सवाल आप सुरी के मन में आएगा कि सर और कब तक आने की संबाव ना है अगर आपको याद होगा टीटी दोजा सत्रे के बारे में टीटी दोजा सत्रे का जो दोस्तों ओर आप सुरी को देखनी के लिए मिला 15 तारी को एजर्ब हुआ तब 20 तारी को पर भी दोस्तों यहीं चीज़े देखने के लिए मिली थी 45 जिन के अंदर आप सुरी के सामने आ गया था तो लगबग 30 से 35 जिन आप सुरी को इंतजार करना पड़ सकता है विशेश स्थिति के अंदर इससे ज्यादा भी समय हो सकता है यह सिब एक अनुमान है जिसे कि आप अब दूसरा सवाल आप सुरी के मन में होगा कि जो और है वो किसके पक्ष में आने की समभावना है अगर दोस्तों चीज़ों को सुना जाए चीज़ों को समझा जाए जैसा कि मैं आप सुरी को या चीपक्ष की बात को या फिर एडबोकेटिंग की माने तो उनका कहने की सा चाल तो दॉसरा आप संभाई समाप्त हो चुकी है बिल्कूल पूर्ण जूप से समाप्त हो यह और रेसर्व हुआ है 30 33 का दोस्तों जो मुद्धा था अभी के लिए दोस्तों डग सिंगल बेंच से समाप्त हो चुका है तो गाईस फ्लाइस व्यों के मात्यम से इतना ही ज Thank you, thank you for watching this video.